अस्सलाम वालेकुम, welcome to mathematics with codanics। इस लेक्चर में हम देखेंगे कि subspace of a vector space क्या होता है। देखते हैं जी definition. According to definition, a non empty set W, W कोई नॉन एम्प्टी सेट है of a vector space V, V vector space का over field F, field F पे V जो है Vector Space उसका एक W नॉन एम्प्टी सेट है, is said to be subspace of V। Subspace of V उस वक्त ये कहलाएगा if W is itself a vector space over F, W जो हो वो F पे Vector Space हो under the same operations are defined in V। Non empty set W उस वक्त Vector Space V का फील्ड F पे Subspace होगा जब W जो हो इटसेल्फ अपना Vector Space हो फील्ड F पे सेम ऑपरेशंस जैसे V पे लगे हैं तो वो एक Vector Space बना है। इसकी एग्जांपल आप इस तरीके से देखें, लेट्स सपोज एक हमारे पास है बड़ा सेट V है, V Vector Space है। अब इस Vector Space में अगर मैं कहूं ये W जो है ये इसका Subspace है। Subspace कब होगा? जब Vector Space V की तमाम की तमाम प्रॉपर्टीज या तमाम ऑपरेशंस जो हमने Vector Space होने के लिए इस पे अप्लाई किए हैं, अगर वो तमाम के तमाम ऑपरेशन जो है सेम जैसे V पे डिफाइन हुए हैं वैसे ही W जो है नॉन एम्प्टी सेट इस पे डिफाइन होंगे, तो W जो होगा वो इस Vector Space का Subspace कहलाया जाएगा। Subspace होने के लिए क्या जरूरी है, फिर रिपीट कर रहा हूं कि Subspace कोई भी सेट उस वक्त होगा नॉन एम्प्टी सेट जब वो सेम ऑपरेशन जैसे Vector Space पे डिफाइन है वैसे ही तमाम ऑपरेशंस उस नॉन एम्प्टी सेट पे डिफाइन होंगे ओवर फील्ड एफ, क्योंकि Vector Space भी फील्ड एफ से रिलेटेड था और जो, जो Subspace होगा वो भी फील्ड एफ से डिफाइन होगा। अब इसके लिए आपको Vector Space के तमाम प्रॉपर्टीज डिफाइन करनी जरूरी नहीं है। आप दो प्रॉपर्टीज जो हैं अगर Vector Space की बजाय जो Subspace है उस पे आप दो प्रॉपर्टीज अप्लाई करें और वो उनको सेटिस्फाई करता हो तो आप ये बता सकते हैं कि जैसे ये Subspace में ये, अ, प्रॉपर्टीज सेटिस्फाइड हो रही हैं उसी तरीके से Vector Space पे भी तमाम प्रॉपर्टीज सेटिस्फाइड होती होंगी। अब वो कौन सी प्रॉपर्टीज हैं? एक पहली प्रॉपर्टी है closure under addition, closure under addition. अब क्लोजर अंडर एडिशन है और दूसरी है हमारे पास property closure under scalar multiplication.
अब क्लोजर अंडर एडिशन क्या कहते हैं जी, लेट्स सपोज W1 और W2 जो हैं बिलोंग्स करते हो W से, W जो सब स्पेस हम जिसको कह रहे हैं कि W1 और W2 जो इसके एलिमेंट्स हैं वो W से बिलोंग करते हो, तो क्लोजर अंडर एडिशन क्या कहता है, दिस इंप्लाइज दैट कि W1 को जब हम प्लस करें W2 में, ये जो दो एलिमेंट्स हैं सेट के उनका आंसर भी बिलोंग करता हो जो W हमने सेट बोला है सब स्पेस का। जब ये दोनों एलिमेंट्स बिलोंग कर रहे हैं W से तो उनका एडिशन जो होगा आंसर, एडिशन के बाद जो आंसर होगा इन दोनों एलिमेंट्स का वो भी किससे रिलेटेड होना चाहिए, किससे बिलोंग करता हो, W से। इसके अलावा क्लोजर अंडर स्केलर मल्टीप्लिकेशन है, इसमें यह कहता है कि अगर आपके पास W बिलोंग करता हो W से और A बिलोंग करता हो फील्ड F से, तो वेक्टर और स्केलर का ये जो स्केलर मल्टीप्लिकेशन AW होगा ये बिलोंग करना चाहिए आपका जो सब स्पेस वाला सेट है W। ये जो दो प्रॉपर्टीज हैं स्केलर मल्टीप्लिकेशन वाली और क्लोजर अंडर एडिशन वाली, जब ये दोनों सेटिस्फाई करेगा ये सेट तो हमें पता चलेगा कि ये जो सेट है ये सब स्पेस है किसका, Vector Space का। क्यों? ये दो प्रॉपर्टी सेटिस्फाई करने से हमें पता लग जाएगा कि ज-, क्योंकि ये Vector Space का सब ग्रुप हो जाएगा W, जब ये सब ग्रुप होगा इसका मतलब अगर Vector Space वाला अबेलियन ग्रुप है तो W भी अबेलियन ग्रुप होगा, अबेलियन ग्रुप होगा तो इसका मतलब ये तमाम की तमाम प्रॉपर्टीज को सेटिस्फाई करेगा, जैसे कि Vector Space पे ऑपरेशंस लगा के तमाम की तमाम प्रॉपर्टीज सेटिस्फाई हुई। हर कोई Vector Space जो है उसके दो Subspaces लाजमी होते हैं। एक, अगर V एक Vector Space है तो V के Vector Space होना, इसका एक सबसेट इसमें मौजूद होगा V itself subspace of vector space. अगर V Vector Space है तो V का इटसेल्फ एक सबस्पेस मौजूद होगा। दूसरा जीरो वेक्टर जो होता है जिसको हम जीरो एलिमेंट से डिनोट करते हैं, दूसरा जो सब स्पेस होता है किसी भी Vector Space का वो जीरो होता है। तो इससे हमें पता चला है कि कोई भी नॉन एम्प्टी सेट किसी भी Vector Space V का फील्ड F के ऊपर ओवर फील्ड F उस वक्त Subspace कहलाएगा उस Vector Space V का जब वो उन तमाम ऑपरेशंस के साथ Vector Space जो है उसके अकॉर्डिंग तमाम जो ऑपरेशंस हैं वो उस पर डिफाइन हो, जैसे V Vector Space में हैं। उनमें कौन-कौन सी दो प्रॉपर्टीज हैं या दो ऑपरेशंस कौन से हैं, वो है क्लोजर अंडर एडिशन और closure under scalar multiplication. Closure under addition भी बता दिया है कि जब दो एलिमेंट्स किसी भी Subspace वाले सेट में से लिए जाएं तो उनका जो एडिशन वाला है वो, आ, दोनों एलिमेंट्स को ऐड करने के बाद जो उनका रिजल्टेंट होगा वो भी किससे बिलोंग करता हो, W से बिलोंग करता हो। और इसी तरीके से अगर एक एलिमेंट हम वेक्टर से लें, ये जो, अ, वेक्टर स्पेस, वेक्टर का Subspace है W, और दूसरा हम लें किसी भी स्केलर, अ, जो फील्ड है उससे लें, तो वो उन दोनों एलिमेंट्स का स्केलर मल्टीप्लिकेशन किससे बिलोंग करता हो, W से। उसके अलावा हमने इसमें देखा है कि दो किसी भी, अ, Vector Space के Subspaces होती हैं, एक उसका जो Vector Space का इटसेल्फ एक Subspace होता है, उसके अलावा जीरो वेक्टर जो होता है वो उस, अ, वेक्टर का, Vector Space का Subspace जरूरी मौजूद होता है। तो मेरी कौम के नौजवानों, इस लेक्चर में हमने ये देखा है कि subspace of a vector space क्या होता है और किसी भी सेट का Subspace होने के लिए कौन सी प्रॉपर्टीज को सेटिस्फाई करना जरूरी है और किसी भी सेट में कौन-कौन से Subspaces मौजूद होते हैं।
codanics को सब्सक्राइब करें और ऐसे और लेक्चर्स सुनने के लिए यूट्यूब पर और गूगल पर mathematicswithcodanics सर्च करें। अल्लाह निगहबान।